हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हम आपके लिए बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लेके आए हैं जो कि 25 फीट बाई 50 फीट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। ये आप जो देख रहे हैं विंडो, यहाँ पे हमने जो है टॉयलेट डिज़ाइन किया हुआ है और ये हमने एक बेडरूम डिज़ाइन किया हुआ है। सामने हमें कार पार्किंग मिल जाती है और इधर से हमने एक डोर दिया हुआ है और ये सामने हमारी जो है विंडो रहेगी। ऐसे ही सेम हमने ऊपर डिज़ाइन किया हुआ है। पार्किंग की जगह पे हमने ऊपर ओपन बालकनी दी हुई है और एक बालकनी हमने यहाँ पे बेडरूम के साथ दी हुई है। और अभी हम इसके टू डी प्लान के बारे में भी आपसे बात करेंगे और इसमें कितनी लागत आएगी ये सब डिटेल आपसे साझा करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अभी हम प्लॉट एरिया की बात करें तो हमने 25 फीट बाई 50 फीट में इसको डिज़ाइन किया हुआ है, जिसका बिल्डअप एरिया हमारा 1250 स्क्वायर फीट है, जो कि 140 स्क्वायर यार्ड में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। तीन साइड से क्लोज है और एक साइड से ओपन है, जहाँ पे सामने से रोड गया हुआ है, जैसा आप इसमें प्लान में देख रहे हैं। इसमें हमने थ्री बी एच के डिज़ाइन किया हुआ है, थ्री बेडरूम प्लस अलमीरा, लिविंग रूम, kitchen, staircase जो कि इनर साइड रहेगा, बाथरूम, डब्ल्यू सी और एक इसमें कार पार्किंग आपको मिल जाएगी। अभी हम इसकी टू डी प्लान के बारे में बात करें आपसे तो ये हमने जो है कार पार्किंग दी हुई है, जिसका साइज़ तकरीबन आठ फुट छः इंच ऐसे रहेगा और उन्नीस फीट के आसपास ये ऐसे गहराई है इसमें, ताकि अच्छे से इसमें आप कार पार्किंग कर सकते हो। और यहाँ से हमने मेन एंट्रेंस दी हुई है घर में जाने के लिए। एक हमने बेडरूम में भी कॉर्नर पे भी बाहर की साइड से डोर और विंडो दी हुई है। यहाँ पर कॉर्नर पे हमने जो है एक बेडरूम डिज़ाइन किया हुआ जो कि दस फीट छः इंच बाई तेरह फीट का काफ़ी अच्छा एरिया हमें मिल जाता है। इसमें क्रॉस वेंटिलेशन के लिए हमने एक विंडो यहाँ पे दी हुई है और एक विंडो हमने यहाँ पे दी हुई है, ये हमने शाफ्ट दी हुई है। और पार्किंग और बेडरूम के बीच में हमने कॉमन टॉयलेट दिया हुआ है जो कि पाँच फीट बाई नौ फीट का रहेगा और सामने से ये जो है साढ़े तीन चार फीट हमने एरिया दिया हुआ है और ये हमारा वॉशिंग एरिया रहेगा। जैसे हम और एंटर करते हैं घर के अंदर तो हमने राइट साइड में यहीं पे kitchen design किया हुआ है जो कि आठ फीट बाई आठ फीट में डिज़ाइन किया हुआ है। डाइनिंग एरिया में भी जो है एक बड़ी विंडो दी हुई है ताकि इस घर में प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहे और रोशनी आती रहे। तो डाइनिंग एरिया हमारा आठ फीट छः इंच बाई छः फीट छः इंच का रहेगा इसके सामने ही जस्ट। और किचन के सामने हमने स्टेयर डिज़ाइन किया हुआ है जो कि तीन फीट छः इंच ऐसे वाइड रहेगा और जिसका थ्रेड हमारा एक फीट का रहेगा और राइजर हमारा छः इंच के रहेगा। तो यहाँ से स्टेयर अप होके फर्स्ट फ्लोर के लिए जाता है। इसी के नीचे आप डाइनिंग ड्राइंग रूम एरिया भी बना सकते हैं। और जैसे ही और अंदर एंटर करते हैं हम तो हमने दोनों साइड में बेडरूम डिज़ाइन किए हुए हैं जो कि लेफ़्ट साइड में बात करें तो 14 फीट बाई 12 फीट में हमने बेडरूम डिज़ाइन किया हुआ है। राइट साइड में 14 फीट बाई 11 फीट में डिज़ाइन किया हुआ है। अभी पीछे की साइड और चलते हैं तो हमने ओपन एरिया दिया हुआ है, डक्ट एक 18 फीट बाई 6 फीट का। ये काफ़ी बड़ा ओपन एरिया दिया हुआ है ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन आगे से और पीछे की साइड से घर में होता रहे। और इसमें हमने पीछे की साइड दोनों रूम में ही ओपन एरिया में जो है एंट्री दी हुई है और ये विंडो भी इसमें देख सकते हो आप दिया हुआ है। और एक टॉयलेट हमने कॉर्नर में लेफ़्ट साइड वाले में अटैच दिया हुआ जो कि पाँच फीट बाई छः फीट इसका साइज़ रहेगा। आप चाहे तो इसको बंद करके यहाँ पे और यहाँ से भी इसकी जो है एंट्री कर सकते हैं दोनों बेडरूम के लिए। अभी हम हाउस कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात करें तो कंस्ट्रक्टेड एरिया ऑफ़ प्लॉट 1250 स्क्वायर फीट रहेगा और कॉस्ट ऑफ़ ग्राउंड फ्लोर 15 लाख आएगी। और जैसा आपने थ्री में देखा था उसके हिसाब से चले तो हम जो है कॉस्ट ऑफ़ फ़र्स्ट फ्लोर तकरीबन हमारी तेरह से चौदह लाख और आएगी। तो तकरीबन अट्ठाईस से उनतीस लाख की टोटल लागत हमारी इसमें आएगी। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो की अगली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। धन्यवाद।